गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Utkarsh Defence Academy पे। उम्मीद करता हूं सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे तरीके से जो अपनी तैयारी आप कर रहे होंगे। गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी बच्चे कनेक्ट हो जाएंगे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी स्टूडेंट्स बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे तरीके से जो है तैयारी आप लोग कर रहे होंगे। आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में बच्चे मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि how to write on fair sheet, कि शीट पे कैसे लिखना है, क्या-क्या वो बातें हैं, कौन-कौन सी वो चीज़ें जिन बातों का ध्यान रखना है, वो सारी की सारी चीज़ें मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। एक बार फटाफट से सभी बच्चे जो है वीडियो को लाइक करके, सेशन को शेयर करके कनेक्ट हो जाएंगे। जो आप सभी के जवाब क्वेश्चन थे, बहुत सारे सवाल थे, उन सभी के जवाब बच्चे आज के सेशन में आप लोगों को जो है देखने को मिल जाएंगे। आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में बच्चे कुछ चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पे Air force phase 2 में Fair Sheet पर कैसे लिखे, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आप लोगों को जो है अच्छे तरीके से सीखनी है, समझनी है, ताकि आपके जो क्वेरी है, जो सारी की सारी चीज़ें आप ध्यान रख पाएँ, राइट। सबसे पहले बच्चे बताना चाहूँगा कि इन सभी सिचुएशंस को सही तरीके से आप कैसे लिख सकते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आप लोगों को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करनी है ताकि आपकी जो स्किल है वो एक लेवल पे बेहतर हो सके, राइट। तो सबसे पहले सभी बच्चे कनेक्ट हो जाएंगे। कैसे हैं सभी कमेंट करके जरूर बताएंगे। उम्मीद करता हूं कि सभी स्टूडेंट्स बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। अभी तक काफ़ी सेशंस मैंने आप लोगों को दी हैं और उन सभी सेशंस को आप लोगों ने अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से जो है, जो है यूज, अ, मतलब प्रैक्टिस किया होगा, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा बच्चे, यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं जो आप लोगों को, अ, मार्क कर लेनी है। वेरी फर्स्ट, सबसे पहले देखेंगे कि, अ, इस लिस्ट के अंदर जो पहला क्वेश्चन हमारे सामने निकल कर आता है, how to write an article, right. कि Phase 2 के अंदर जो आप लोगों को जो शीट दी जाएगी, चाहे मैं रफ शीट की बात करूं या Fair Sheet की बात करूं, उस पर आप लोगों को कैसे लिखना है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है और डिस्कशन के हिसाब से क्या इंट्रोडक्शन लिखना है। काफ़ी स्टूडेंट जो है कहीं ना कहीं ये मिस्टेक करते हैं और वो मिस्टेक्स आप लोगों को नहीं करनी है। वही चीज़ें मैं आप लोगों के सामने जो है यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। एंड I am sure कि, अ, क्लास के अंदर वो जो सारी की सारी बातचीत है, वो सारे के सारे जो पॉइंट्स हैं, आप सभी को बहुत अच्छे लेवल पे जो है ध्यान रखने हैं, सो that आप कहीं ना कहीं एक अच्छे लेवल पे चीज़ों को क्लियर कर पाएँ और बेहतर लेवल पे जो है अपनी स्किल्स को बना पाएँ, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बच्चे आप लोगों को बता दूं how to write an article, article कैसे लिखना है। देखिए, आर्टिकल लिखने से पहले कुछ चीजें हैं, जो बातें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखना है और वो बातें, अ, कौन-कौन सी हैं वो आप लोगों के सामने स्क्रीन पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं। पहला पॉइंट है बच्चे इंट्रोडक्शंस। इंट्रोडक्शन मतलब ये वो इंट्रोडक्शन नहीं है जो आप लोगों को मैंने आप लोगों को बताया था जिसको सेल्फ इंट्रोडक्शन कहते हैं। ये इंट्रोडक्शन टॉपिक का इंट्रोडक्शन है कि जब भी आपको टॉपिक जो है, अ, जो, जो है ऑफिसर जो वहां पे बोल रहे होंगे, उन टॉपिक्स को आपको कैसे लिखना है, वो सारी की सारी चीजें, वो सारी की सारी बातें आप लोगों के लिए है, अ, मैं कह सकता हूं जरूरी है, राइट। सबसे पहले आप लोगों को जो है ध्यान रखना, सबसे पहले यहाँ पे मैंने बोला इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का मतलब होता है कि, अ, आप जो टॉपिक का इंट्रोडक्शन है, मतलब जो जो स्पीकर जो बोल रहे, सॉरी, जो ऑफिसर जो बोल रहे होंगे वो कहीं ना कहीं किस तरीके से जो आप लोग जो है यूज करेंगे, वो कहीं ना कहीं आप लोगों को इस पे ध्यान रखना है। उसके बाद कहीं ना कहीं मिडिल पार्ट आता है, उसके बाद फैक्ट्स एंड फिगर्स आते हैं और लास्ट में कंक्लूजन आता है। एक चीज आप लोग ध्यान रखना जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है मेरे बच्चे इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन। हमेशा ये कहा जाता है कोई भी टॉपिक, कोई भी क्वेश्चन या कोई भी चीज तब तक एंड नहीं होती जब तक उसका कोई कंक्लूजन नहीं होता। काफी लोग लिख तो देते हैं बट कंक्लूजन को ऐड नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, उतना बेहतर तरीके से प्रेजेंट नहीं कर पाते जितना उनको करना चाहिए। तो इन बातों को आप लोगों को जो है ध्यान रखना है, राइट। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा इंट्रोडक्शन मतलब क्या। सबसे पहले कोई टॉपिक, एग्जाम्पल के लिए यहां पे बोल दिया कि जी ट्वेंटी नाम का कोई टॉपिक आप लोगों को दे दिया गया है और उसके बारे में आप लोगों को जो है उसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करना है। जी ट्वेंटी का सबसे पहले देखोगे कि जी ट्वेंटी है क्या, उसको कहते हैं जी ट्वेंटी का इंट्रोडक्शन, राइट। उसके बाद कुछ मिडिल पार्ट, पार्ट होंगे जिसमें आप कहीं ना कहीं, आप सबसे पहले मैं वो बोलने की कोशिश करूं, मिडिल पार्ट के अंदर बच्चे आप पॉइंट्स बना सकते हैं, सब पॉइंट्स बना सकते हैं, ये सारी की सारी चीजें आप लिख सकते हैं। कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, जैसे कि कुछ परसेंटेज आप लिखना चाहते हैं वो भी आप अपने टॉपिक के अंदर रख सकते हैं और लास्ट में कंक्लूजन लिख, लिख कर आप कंक्लूजन को एंड कर सकते हैं। दो चीजें आप टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, हालांकि मैं लिख कर बताऊंगा कि आप लोगों को कैसे लिखना है, कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना, वो सारी की सारी सिचुएशन आप लोगों को ध्यान रखिए। हैप्पी दशहरा बच्चे, सभी को दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जितने भी मेरे प्यारे स्टूडेंट्स मुझे देख पा रहे हैं। नहीं बच्चे गुस्सा नहीं हूं, गुस्सा ही क्यों ही होऊंगा यार, और गुस्सा होने से क्या ही निकलता है, ठीक है। चलिए, तो यहां पर आप लोगों को जो है ध्यान रखना है tips for writing a topic, किस किस तरीके से टॉपिक यहां पर जो है आप लोगों को लिखना है, ये सारी की सारी सिचुएशंस आपको अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से यहां पर याद रखनी है। तो इसको याद रखने से पहले बच्चे मैं आपको दो तीन चीजें यहाँ पे मार्क करने वाला हूं कि किस तरीके से शीट पे लिखा जाता है, क्या-क्या वो बातें हैं, किन-किन चीजों का ध्यान रखना है। आज मैं आप लोगों को बहुत बारीकी से यहाँ पे बताने वाला हूं ताकि आपका जो भी क्वेश्चन है, जो भी आपकी क्वेरीज है, वो कहीं ना कहीं सोल्व हो सके और आप बेटर तरीके से जो है प्रेजेंट कर सके। तो बच्चे आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आपको ऐसे एक शीट मिलेगी। मैं आज रफ शीट के बारे में भी बात करूंगा और Fair Sheet के बारे में भी बात करूंगा, ठीक है ना। आपको ऐसे एक शीट मिलेगी मेरे प्यारे बच्चों, और उस शीट के अंदर, ठीक है ना, ये ए फोर की शीट होगी। ये क्या होगी मेरे बच्चे, ए फोर की शीट होगी, ठीक है। और इस शीट का नाम होगा Fair Sheet. ये हमारी कौन सी शीट है, ये Fair Sheet होगी, जो हमारी सही शीट होगी, जो रफ शीट की मदद से हमें यहाँ पे लिखना होगा। अब सवाल ये आता है कि ये शीट कैसी होती है, इस पे कितना मटेरियल लिखना होता है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होता है, ये आप लोगों को ध्यान रखनी है। तो मैं आपको एक और चीज बता दूं, इस शीट पे मेरे बच्चे ऐसे है ना लाइन लगी होगी, ऊपर भी और नीचे भी ऐसे ना लाइन लगी होगी, और आपको जो स्पेस है वो आपको इतना ही स्पेस देखने को मिलेगा, ये स्पेस होगा सिर्फ लिखने का, ठीक है ना। ऐसे शीट होगी, ए फोर साइज की शीट होगी, प्लेन शीट होगी, यहां पे कोई लाइन नहीं होगी, सिर्फ लाइन होगी, जिसपे ऊपर कहीं ना कहीं इंस्ट्रक्शन लिखी होंगी, नीचे भी कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी होंगी और ऑफिसर के साइन होंगे, राइट। ये शीट होगी हमारी पूरी की पूरी, ठीक है ना। कंटेंट आपको इसके अंदर ही लिखना है। ये शीट जब आप उल्टी करोगे तो कहीं ना कहीं वो उस साइड से प्लेन होगी, जैसे कि ए फोर साइज जिसपे फोटोकॉपी हम कराते हैं वैसी शीट देखने को, पीछे लाइन नहीं होगी, सिर्फ फ्रंट पे लाइन होगी, फ्रंट पे लाइंस देखने को मिलेगी, ऊपर कहीं ना कहीं इंस्ट्रक्शन लिखी होंगी, नीचे साइन होंगे, ठीक है ना, सेंटर में आप कहीं ना कहीं लिख पाएंगे, ठीक है, सारी की सारी, ठीक है, वो सारी की सारी चीजें बच्चे आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलेगी। इन सभी चीजों को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा जो मैंने आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट की है। अगर आप इस सीट को उल्टा कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ क्या देखने को मिलेगा, ए फोर साइड की सीट देखने को मिलेगी, बिल्कुल प्लेन होगी, लाइंस नहीं होती बच्चे शीट पे, लाइंस नहीं होती है तो आप लिखे तो बड़े अच्छे तरीके से लिखे, पता चले कि आपकी लाइंस ऐसे जा रही हैं, ठीक है ना। सीधा सीधा आप लिखने की कोशिश करें, यहां पर इसी स्पेस में आप लोगों को लिखना है, सिर्फ ऐसे, ठीक है ना, आपको ऐसे लिखना है, ये चीज आप लोग जो है ध्यान रखना ए फोर साइड शीट पे। अब लिखने के लिए अगर मैं बताने की कोशिश करूं तो ये तो कुछ लाइंस मैंने आपके सामने मार्क की हैं, ये सारी की सारी मैंने लाइंस मार्क की हैं। अब लिखने वाला पोर्शन जो है यहां पर कैसे लिखना है ये मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करूंगा ताकि आपके जो डाउट हैं वो कहीं ना कहीं क्लियर हो सके। इसी वीडियो के अंदर बच्चे मैं आपको टॉपिक्स भी बताने वाला हूं जो आपके Phase 2 के लिए बहुत हाईलाइटेड टॉपिक्स हैं और कैसे लिखना है शीट पे वो भी मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले बच्चे मैंने यहां पे बोला आप लोगों को क्या लिखना है, आप लोगों को इंट्रो लिखना है। क्या लिखना है बच्चे यहाँ पे, आप लोगों को इंट्रो लिखना है, ठीक है ना, इंट्रोडक्शन लिखना है, मतलब कहने का मतलब इंट्रोडक्शन आप कहीं ना कहीं लिखेंगे, ठीक है ना, यहाँ पे इंट्रोडक्शन हो जाएगा, फिर इसके अंदर जो है मिडल पार्ट हो जाएगा, ठीक, और लास्ट में मेरे बच्चे आपको कहीं ना कहीं क्या लिखना है, कंक्लूजन, कंक्लूजन आप लोगों को लिखना है, ये कंक्लूजन वाली लाइंस हो जाएंगी। आपकी शीट में ये दो पॉइंट एब्सोल्युटली बता देता हूं, ये दो पॉइंट होना बहुत जरूरी है। अगर ये पॉइंट आप लोगों की स्लाइड के अंदर देखने को मिल रहे तो फॉर श्योर आप बेहतर तरीके से लिख पा रहे हैं, आप चीजों को सही तरीके से प्रेजेंट कर पा रहे हो। ये चीज भी आप लोगों को जो है यहाँ पे ध्यान रखनी है, ठीक है। तो पहले मैंने बोला इंट्रोडक्शन, दूसरा मैंने बोला यहाँ पे कंक्लूजन। बच्चे थोड़ा गला, गले में थोड़ी सी दिक्कत है तो अगर साउंड वैसी आ रही है तो माफी चाहूंगा, ठीक है ना, गला थोड़ा सा खराब है तो I am sorry for the bad sore throat, ये चीज आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखनी है, राइट। अगर इस शीट को मैं ऐसे करता हूं तो प्लेन शीट मिलेगी, वहां पर आप जो है आगे भी लिख सकते हैं। काफी बच्चे बोलते हैं कि एक साइड ही लिखना है, दो, दोनों साइड लिखना है। बच्चे डिपेंडिंग अपॉन कि आपके पास कितना टाइम है, टाइम ज्यादा है तो आप आगे भी जा सकते हैं, नहीं तो कुछ लोग एक एक साइड भी लिखकर सिलेक्शन होता है, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, ठीक है ना। ये चीज भी ध्यान रखना जो कि मैंने बोलने की कोशिश की है। अब बच्चे दूसरी चीज यहां पर जो हमें ध्यान रखनी है ना वो क्या है, ये थोड़ा सा मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। दो शीट आप लोगों को बताई, ठीक है, ये हमारी कौन सी है, अलग दूसरी सीट है और ये दूसरी सीट है, ठीक है। इस सीट का नाम जो, जो नाम है बच्चे, इस सीट का जो नेम है, हम इस सीट को कहते हैं रफ शीट, इस शीट को कहते हैं Fair Sheet. इस शीट पे लिखने के लिए आपको मिलेंगे पांच मिनट। कितने मिनट मिलेंगे? पांच मिनट्स आपको मिलेंगे। इसको इस सीट पे लिखने के लिए आपको मिलेंगे दस मिनट्स। अब मैं कुछ और चीजें बताने वाला हूं, हालांकि मैं पहले बता चुका हूं।
इस शीट पे ये जो शीट रहेगी बच्चे, इस पे कोई लाइंस नहीं होगी, ये बिल्कुल प्लेन शीट होगी, ए फोर साइज का जो पेपर होता है वैसा ही होगा, ठीक है ना। लिखने का जो मटेरियल है, अगर मैं बात करूं लिखने का जो मटेरियल है वो आप लोगों को इस शीट पे सिर्फ डायरी जितना पेज मिलेगा लिखने के लिए, स्पेस जो है आपको डायरी जितना ही मिलने वाला है, डायरी जितना स्पेस होगा इस पे भी आप ध्यान रखना। अब यहाँ पे दो तीन वेरिएशंस है, वो मैं आपको बताना चाहूंगा कौन कौन सी वेरिएशंस है, वो थोड़ा सा आप ध्यान रख लीजिएगा। रफ शीट बता दी मैंने आप लोगों को। रफ शीट में जो जो ऑफिसर होंगे वो कहीं ना कहीं क्या करेंगे बच्चे, ऑफिसर जो होंगे, ठीक है ना, वो ऑफिसर जो है रिसाइट करेंगे, ठीक है ना। रिसाइट का मतलब पढ़कर सुनाएंगे आपको, ठीक है ना। टॉपिक को जो है वो कहीं ना कहीं टॉपिक को जो है वो क्या करेंगे, रिसाइट करेंगे, या आप कह सकते हैं टॉपिक को वो कहीं ना कहीं बोलकर बोलेंगे। अब कई जगह पे क्या था, जैसे कि मैंने काफी स्टूडेंट से बात की बच्चे, लास्ट टाइम बहुत सारे सिलेक्शन हमने दिए, तो वहां पर जो है मैंने काफी स्टूडेंट से बात करी, तो वहां पे कमाल की बात मैं आप लोगों को बताता हूं। कई जगह पे ऐसा हुआ कि उनको पांच मिनट वैसे बोली जाती है, पांच से सात मिनट भी दे दी गई। मेरी बात ध्यान से सुन लीजिएगा। रफ शीट पे लिखने के लिए जो स्पीकर बोल रहे थे, स्पीकर ने जो बोलना शुरू किया, कई जगह पे वो बहुत आराम आराम से बोल रहे थे, कई जगह पे वो बहुत तेज बोल रहे थे। सब कुछ बताऊंगा बच्चे, कंक्लूजन थोड़ा ध्यान दो, ठीक है ना। कई जगह पे बहुत फास्ट बोल रहे थे, कई जगह पे वो बहुत स्लो बोल रहे थे। अब क्या था ना कि कई जगह पे टाइम पूरा दिया गया, सिर्फ पांच मिनट देखने को मिली, और कई जगह पे पांच से छह सात मिनट तक भी दे दी गई, ऐसा भी हुआ किसी किसी जगह पे, ठीक है ना। ये चीज भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बट आप लोगों को तैयारी बच्चे स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग ही करनी है, ज्यादा मिल रही है वो बेटर है, बट आप लोगों को तैयारी जो है वो अपने जो स्टैंडर्ड टाइम दिया गया है उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को जो है तैयारी करनी है। ये चीज आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा बच्चे। ये मटीरियल शायद अभी तक किसी भी आ, किसी ने भी जो है अभी तक नहीं बताया होगा, तो मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे मैं आपको पहली बार शेयर कर रहा हूँ, पूरी अंदर की बातें आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, आप बहुत अच्छे तरीके से देखिए। जो बच्चे, मैंने आपको पहले भी बोला था, जो मैं यहाँ पे बता रहा हूं उससे इधर उधर भी नहीं होगी बात, ध्यान रखना, इधर उधर भी नहीं होगी, ध्यान रखना। मैं लास्ट बार की बात बताता हूँ, काफी लोग जो है जब पढ़ा रहे थे Phase 2, तो क्या था कि वो जनरली क्या है कि फादर और मदर के नेम को भी पढ़ा रहे थे कि अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन में रखो। आज तक लोगों को ये नहीं पता चला कि सेल्फ इंट्रोडक्शन के अंदर पेरेंट्स और पेरेंट्स का नेम कभी नहीं लिखना होता, सिर्फ उनका जो है बच्चे ऑक्यूपेशन लिखना होता जो काम करते हैं। बट आज तक लोगों को नहीं पता, इनमें इसमें टीचर्स भी इंक्लूडेड हैं, उनको ये नहीं पता आज तक कि कभी भी पेरेंट्स और फादर के फा, फादर और मदर के नेम को ऐड नहीं करना होता। उसके बहुत सारे रीजन है। एक तो बच्चे नाम थोड़ा अजीब होता है, तो कई बार क्या होता है कि जब बोलते हैं तो वहां पर दूसरे कैंडिडेट है वो हंसने लग जाते हैं, ये भी कहीं ना कहीं रीजन देखने को मिलता है। तो वो चीजें भी कहीं ना कहीं चीजें कंसिडर की जाती है। आप प्रोफेशन बताइए, ये मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, मैंने पूरा ये जो मैं आज बता रहा हूँ आप लोगों को, ये स्टूडेंट्स को मैं बताता था पहले, राइट। और मैंने बताया तो मेरे जो स्टूडेंट्स गए उन्होंने सही तरीके से बोला, आज वो सिलेक्टेड है, ठीक है ना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स। मैंने बोला था कि पेरेंट्स नेम नहीं बोलना, उन्होंने बोलने से पहले ये बता दिया था कि आपको अपने इंट्रोडक्शन में ये चीजें नहीं बोलनी है जिसमें नाम था पेरेंट्स का, कि फादर नेम और मदर नेम नहीं बताना। ये मैंने पहले बता रखा था, तो बच्चों को ये चीजें पता थी। वहां पे जब उन्होंने बताया कि क्या क्या बताना, वो बता देते हैं कई बार कि आपको अपने इंट्रोडक्शन में क्या क्या बोलना है, क्या क्या नहीं बोलना है, ये भी पहले बता देते हैं स्टार्ट करने से पहले। तो इन बातों को आप जो है ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपकी परफॉर्मेंस बच्चों जो बूस्ट हो पाएगी और आप अच्छे तरीके से जो है चीजों को जो है यूज कर पाएंगे, जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट की है, राइट।
ये कहीं ना कहीं रिसाइट करेंगे। ये प्रोसेस मेरे बच्चे सिर्फ कितने मिनट चलने वाला है, पांच मिनट चलने वाला है। ज्यादा मिल जाए तो बेटर है, बट पांच मिनट के लिए आप तैयार कीजिए। फिर आपको ये जो शीट होगी बच्चे, इसके बाद का जो प्रोसेस है वहां पे क्या होगा कि आपको अलग से, आपको अलग से दस मिनट दी जाएंगी। फिर आपको बोला जाएगा ठीक है जो आपने रफ शीट पे लिखा उसकी मदद से आप जो है Fair Sheet पे लिखना शुरू कर दीजिए। यहां पे आप सिर्फ पैसेज की तरह इसको लिख लीजिए। जब यहां पे लिखो तो मेरी बात ध्यान से सुनना, आप लोगों को वही चीजें बच्चे फॉलो करनी है कि सबसे पहले आप कहीं ना कहीं इंट्रो लिखोगे, मतलब टॉपिक क्या है वो आप यहां पे बताओगे, कुछ यहां पे फैक्ट्स एंड फिगर्स को ऐड करोगे, फिर उसके बाद मेरे बच्चे यहाँ पे कंक्लूजन को ऐड करोगे। अब कुछ बच्चे बोल रहे थे सर कंक्लूजन का मतलब क्या होता है? कंक्लूजन का मतलब होता है निष्कर्ष, कि जो टॉपिक आपने लिखा है, जो टॉपिक आपने लिखा है बच्चे बार बार मत पूछो कि दोनों साइड में लिख सकते हो, मेरे बच्चे दोनों साइड में लिख सकते हैं, चाहे वो Fair Sheet हो चाहे वो रफ शीट हो, दोनों साइड में लिख सकते हैं। बार बार मत पूछो, बाद में जो आ रहे हैं वो आप चीजों को ध्यान रखना। टॉपिक का नेम बच्चे आपको लिखना है, यहाँ पे सेंटर में आप टॉपिक का नेम लिख सकते हो, नहीं भी लिखोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि टॉपिक पहले से पता है कि क्या होने वाला है, ठीक है ना, सबको पता था। टॉपिक नहीं भी लिखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इंट्रोडक्शन का मतलब ही होता है कि आप टॉपिक के बारे में बता रहे हो। मैंने बोला बच्चे करप्शन के बारे में लिखना, मैंने हालांकि शीट में लिख के भी दिखा रखा है कि कैसे लिखना है, आगे मैंने वो भी ऐड कर रखा है और मैंने टॉपिक्स भी बता रखे हैं जो आपके वही टॉपिक्स में से देखने को मिलेगा टॉपिक आपको, ठीक है ना, वो मैंने ऐड कर रखे हैं। आगे स्लाइड में मैंने ऐड कर रखे, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। स्लाइड के अंदर आपको सारे के सारे टॉपिक भी देखने को मिल जाएंगे, तो परेशान मत होइए। सारी की सारी चीजें बच्चे मैंने ऐड कर रखी, बेहतर तरीके से आपके सामने जो है प्रेजेंट की है। और एक लोती ऐसी वीडियो की जिसमें कंप्लीट मॉडल मैं बता रहा हूं, इससे हटकर मिल जाए तो फिर कह देना भाई, ठीक है ना, इससे हटकर एक चीज भी देखने को नहीं मिलेगी, इस बात की मैं गारंटी देता हूं आप लोगों को, ठीक है। इंट्रोडक्शन का मतलब है टॉपिक का परिचय, कि जैसे कि मैंने बोला यहाँ पे करप्शन, करप्शन है क्या, करप्शन के बारे में बताओगे, इसको कहते हैं इंट्रोडक्शन। फिर उसके बाद बच्चे कहीं ना कहीं होता है कंक्लूजन। कंक्लूजन मतलब क्या कि भाई इस पूरे टॉपिक का क्या निष्कर्ष निकला, क्या एक पूरा निकल कर आया, उसको कहते हैं कंक्लूजन, जो आपको लिखना होता है। कंक्लूजन के बिना आपका जो आपका जो टॉपिक है वो कभी भी एंड नहीं होता है। आप लोगों को दस मिनट से पहले अपना टॉपिक कंप्लीट करना, आराम से बैठ जाना है, चीजों को देख लेना। कई सेंटर पे क्या होता था बच्चे, आपसे Fair Sheet तो ले ली जाती थी और रफ शीट आपके पास ही रहती थी। और बच्चे एक चीज बताऊं, ज्यादा चेक नहीं करते वो लोग, Fair Sheet को भी ज्यादा चेक नहीं करते, रफली से साइन कर देते हैं, बस देखते हैं कि सही लिख रखा है, दो तीन लाइन पढ़ते हैं हो जाता है। ये चीज ध्यान रखना। तो कोशिश करना जो इंट्रोडक्शन है वो बहुत बेहतर लिखना और कंक्लूजन है वो बहुत बेहतर लिखना। अब इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन बेहतर लिखने के लिए दो दो फायदे आपको देखने को मिलेंगे। एक, आपको नरेशन में मदद करेगा, वो मैं आपको अभी बता रहा हूं। मेरे बच्चे कंक्लूजन आशीष गुप्ता मैंने बोल दिया, कंक्लूजन का मतलब होता है निष्कर्ष, जो आपने टॉपिक बोला उसका प्रॉपर ओवरऑल क्या कंक्लूजन निकल के आया, क्या निष्कर्ष निकल कर आया, ये चीज आप लोगों को जो है यहाँ पे ध्यान रखनी है, ठीक है दोस्तों। तो कंक्लूजन का मतलब ये होता है दस मिनट यहां पर आप लोगों को जो है देखने को मिलती है। बात समझ में आ गई बोस? ये हमने देखने को मिली, पूरी की पूरी कहानी इस तरीके से रहने वाली है जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट की है। नॉर्मल तरीके से इस बात को समझ के चलिए, सारी की सारी चीजें आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएंगी कि कहां पे कौन कौन सी चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। अब अगर मैं आगे मुंह चलूं, मुंह करूं बच्चे, तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस मिला। इस शीट पे या दोनों शीट पे कहीं भी आपको अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन नहीं लिखना है, ना ही आपको नरेशन लिखना है, ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है।
दूसरी स्लाइड आती है बच्चे जिसके अंदर क्या है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था कि बच्चे आपके हिस्से दो हैं, एक है मेरे बच्चे इंट्रोडक्शन, दूसरा मेरे बच्चे है नरेशन। एक है इंट्रोडक्शन, दूसरा है नरेशन। अगर इन दोनों की बात करूं तो इन दोनों में आपको दो चीजें ध्यान रखनी है। पहला क्या है कि नरेशन के अंदर क्या बोलना है, इंट्रोडक्शन के अंदर क्या बोलना है। मैंने बोला था कि 25 टू 30 सेकंड के अंदर आपको अपना इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर लेना है। 30 से 35, 35 सेकंड के अंदर आपको अपना नरेशन कंप्लीट कर लेना है, ठीक है ना। आपको अपना इंट्रोडक्शन अच्छे से तैयार करना है। इसके फायदे क्या हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने कल सेशन लिया था, अगर 30 सेकंड आप अच्छे अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन तैयार कर लेते हैं, मैक्सिमम लोग तिरानवे परसेंट लोगों को, तिरानवे परसेंट लोगों को पहले 30 सेकंड में सबसे ज्यादा डर लगता है। अगर आपने ये तैयार कर लिया तो आपका कॉन्फिडेंस यहां से बूस्ट हो जाएगा, पहली चीज, ठीक है ना। और चीज देखिए बच्चे यहाँ पे दूसरा नरेशन, कि सर नरेशन कहां से बोले, क्या होता है ये नरेशन, मुझे नहीं पता सर। तो बच्चे इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि नरेशन के अंदर सबसे अच्छी चीज आपके सामने बोल देता हूं, नरेशन का मतलब कहां, नरेशन वाली लाइंस कहां से उठाएं। तो बच्चे बड़ी प्यारी चीज समझ लीजिएगा यहाँ पे, नरेशन की लाइन कुछ नहीं करना आप लोगों को, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, जो आप कंक्लूजन बोलोगे ना और जो इंट्रोडक्शन बोलोगे, इसको दोनों को ऐड कर कर ही आपको नरेशन करना है। या आप क्या कर सकते हैं, इस कंक्लूजन को उठाकर आप नरेशन में बोल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नरेशन वाली लाइन को भी आप कहीं ना कहीं, कंक्लूजन वाली लाइंस को भी आप कहीं ना कहीं नरेशन के अंदर बोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली नहीं। इवन सबसे अच्छा बेस्ट तरीका है कि जो इंट्रोडक्शन में लिखा है, इंट्रोडक्शन की सेम लाइन को आप कहीं ना कहीं किसमें बोल दीजिए, नरेशन में बोल दीजिए। अब क्या था बच्चे, आप लोगों को मैं बता दूं, मैंने आपको बताया था कि आपको इंट्रोडक्शन देना है। आप बोलोगे गुड मॉर्निंग जेंटलमैन, आपको ध्यान रखना आगे बिल्कुल नहीं देखना, क्योंकि आगे कौन बैठे होंगे बच्चे, ऑफिसर बैठे होंगे। ऑफिसर्स के साथ कभी भी आई कॉन्टैक्ट नहीं करना होता है, इस चीज को ध्यान रखना। अगर आप लोगों ने आई कॉन्टैक्ट किया तो आपको एक मिनट, आपको तुरंत बाहर कर दिया जाएगा, ये चीज आप ध्यान रखना, अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है। तो क्या होगा, आपको सामने नहीं देखना, आपको सिर्फ इस साइड में और आपको इस साइड में आपको करना है। जैसे कि एग्जांपल के लिए आप जब गुड मॉर्निंग बोलोगे, जैसे बोलोगे गुड मॉर्निंग जेंटलमैन, मैंने रोटेट किया गर्दन को, good morning gentleman, my name is this and I am from this, I have completed my 12th class from this board, now I am, uh, I am pursuing graduation from this university. There are 6 members in my family. My father is a doctor and my mother is a dedicated homemaker. My hobbies are this, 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 ठीक है ना, and I want to join in, uh, Indian Air Force because I want to serve nation. So जो भी आपको बोलना चाहिए this reason. And now I would like to tell you about the topic which has been assigned to me. फिर आप लोगों को नरेशन करना है। I would like to के बाद नरेशन आपको करना है। ये नरेशन वाला पार्ट है जिसके अंदर आप लोगों ने जो है इंट्रोडक्शन बोला। इंट्रोडक्शन के बाद आप लोगों को जो है इतना ही बोलना है, जो मैंने इंट्रोडक्शन बताया वो इतने में कंप्लीट हो जाएगा। और नरेशन में आपको जो है क्या बोलना है, अब कुछ बच्चे बोलेंगे नरेशन क्या होता है सर, हमें नहीं पता। नरेशन का मतलब होता है टॉपिक के बारे में, कि जो टॉपिक हमने बोला है, ऑफिसर ने बोला, उस टॉपिक के बारे में आपके विचार क्या है, क्या लिखा आपने Fair Sheet पे, वो आपको नरेशन में बताना है, उस टॉपिक का विवरण कह सकते हैं आप, ठीक है ना। ये कहीं ना कहीं आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। और ये दोनों दोनों चीजें आपको मिनट मिलेंगी सिर्फ एक, आपको एक मिनट दी जाएगी, आपको एक मिनट के अंदर ये दोनों चीजें कंप्लीट करनी होगी, आपको दोनों चीजें एक मिनट के अंदर कंप्लीट करनी होगी। ये चीज आप लोगों जो है ध्यान रखिएगा, सिर्फ आपको एक मिनट मिलेगी, एक मिनट के अंदर दोनों चीजें आपको जो है कंप्लीट करनी होगी। चाहे मैं बात करूं किसकी, इंट्रोडक्शन की, ठीक है ना, चाहे मैं बात करूं नरेशन की, दोनों का ऐड करके सिर्फ आपको एक मिनट मिले। इसमें भी एक चीज वेरिएशन है, कई सेंटर पे ऐसा हो, हुआ कि आपको एक से ज्यादा मिनट दी गई है, दो मिनट भी दी गई है कई सेंटर पे, ऐसा भी देखने को मिला है बच्चे। फिर भी मैं कह रहा हूं कि जो स्टैंडर्ड है आप उसी की तैयारी करके जाइए। पता चले कि आप दो मिनट के लिए तैयारी करके गए और आपको दो मिनट में आपने क्या किया, एक मिनट, फिर आप क्या डिवाइड करते हैं, अगर आपको दो मिनट बोल दी जाएगी, अभी एक मिनट में इंट्रोडक्शन बोलूंगा, एक मिनट में नरेशन दूंगा। अब क्या होगा कि क्या पता आपको एक ही मिनट दे, आप इंट्रोडक्शन नहीं दे पाओ, नरेशन बोल ही ना पाओ, तुरंत जो है वो नेक्स्ट बोल दें, राइट। अब क्या होता है, कई बार वो बेल बजा देते हैं तो उसका मतलब नेक्स्ट होता है, कई बार वो नेक्स्ट बोल देते हैं, तो दोनों चीजें अलग-अलग तरीके से वेरी करते हैं। इस चीज को कंफ्यूज मत होना, वेरी करते हैं कि कहां कहां पर कौन-कौन सी चीजें यहाँ पे देखने को मिलती हैं, सभी चीजों को ध्यान रखना, राइट। तो ये चीज बच्चे मैंने आपके सामने जो है प्रेजेंट करने की कोशिश की, जिसके अंदर हमें हर एक चीज का बहुत अच्छे तरीके से जो अच्छा जो है यहाँ पे चीजें देखने को मिलेंगी। रिमेंबर दिस, ओके बच्चे। सेशन को एक बार जो है ना सारे के सारे बच्चे लाइक और शेयर करके आ जाएंगे। अभी तक काफी बच्चे जो है कनेक्ट नहीं हुए, सभी मेरे प्यारे बच्चे जो सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाएंगे फटाफट से एक बार जो बच्चे जो है सेशन को लाइक और शेयर करके आ जाएंगे एवरीवन। सभी बच्चे एक बार जो है सेशन को लाइक एंड शेयर करके आ जाएंगे, ताकि आप यहां से हम चीजें देख पाएं कि हाँ सभी स्टूडेंट्स जो है बेहतर तरीके से चीजें कनेक्ट कर रहे हैं, एंड सो that ये एक अच्छा लेवल लगे कि हाँ भाई आप अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, राइट। चलिए क्लियर हो गया बच्चे। वन मिनट मैंने आपके सामने यहाँ पे लिखने की कोशिश की कि वन मिनट के अंदर आपको पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो यहां पर जो है लेकर आना है, राइट। क्लियर हो गया बच्चे यहाँ पे। अब शुरू करते हैं आगे की कहानी कि सर आगे क्या होने वाला है। ध्यान से ध्यान से देखेंगे बच्चे। अब आपका क्या होगा कि आपको टॉपिक जो लिखना है प्यारे दोस्तों, ये है करप्शन इन इंडिया। टॉपिक बच्चे करप्शन इन इंडिया है। अब आप मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए कि आपकी ये शीट है पूरी की पूरी, ठीक है, ये पूरी की पूरी शीट है आपकी, ठीक है, ये पूरी की पूरी शीट पे लिखा हुआ है। आप मान लीजिए कि ये दो लाइन, ये तीन लाइन आपकी किसकी है, इंट्रोडक्शन की है, ये मेन बॉडी और ये दो लाइन किसकी है, कंक्लूजन की। सपोज कर लीजिए ऐसे लाइन लगी हुई मिलेगी उस शीट पे, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है मेरे दोस्त, आपको बीच में ही लिखना होगा। ये भाई साहब हमारा क्या होगा, ये हमारा इंट्रो हो गया, ठीक है ना, ये वाला इंट्रो हो गया, ठीक है, ये वाला हमारा मिडिल पार्ट हो गया, इसको हम मिडिल पार्ट कहेंगे, ठीक है, ये हमारा मिडिल पार्ट हो गया, और ये हमारा मेरे बच्चे क्या हो गया, कंक्लूजन हो गया, ठीक है ना, ये हमारा क्या हो गया, कंक्लूजन हो गया, ये कंक्लूजन हो गया। आपको इस तरीके से डिवाइड करना अपने टॉपिक को, ऐसी ही लाइन होगी, ध्यान रखना। और शीट जो है, कहते हैं कि ए फोर शीट मिलेगी आपको, बट ए फोर शीट होती है लिखने का स्पेस सिर्फ डायरी जितना होगा, क्योंकि उसमें ऐसे भी लाइन होती है, ऐसे भी लाइन होती है, नीचे दो दो लाइन आपको ऐसे देखने को मिलेगी और ऐसे देखने को मिलेगी। जैसे कि कई बार आप लोगों ने देखा होगा डायरी के पेज होते हैं उस तरीके से, ठीक है ना। आपको शीट का जो स्टैंडर्ड है वो इसी तरीके का देखने को मिलेगा। एक बार फिर मैं दिखा देता हूं जो बच्चे अभी जुड़े हैं, शीट बच्चे जो है आप लोगों को इसी तरीके से देखने को मिलेगी, यहां पे लिखना होगा बस सिर्फ आपको ये स्पेस देखने को मिलेगा, ठीक है। ये चीज अच्छे तरीके से ध्यान रखना। और बच्चे जब भी, भी लिखो, आपकी लिखते टाइम आपको ये चीजें होना बहुत जरूरी है। इंट्रोडक्शन टॉपिक के बारे में आपके विचार क्या है वो आपको लिखना है। फिर उसका मिडिल पार्ट, ठीक है ना, पॉइंट बना के लिखो, बेहतर रहेगा अगर पॉइंट बना रहे हो, ठीक है ना। पॉइंट बना रहे हो बच्चे बेहतर है, पॉइंट आप कितने भी बना सकते हो, कम ज्यादा वेरी नहीं करता। फैक्ट्स एंड फिगर लिखिए। फैक्ट्स एंड फिगर का मतलब कुछ आप बताना चाहते हो, रेशियो बताना चाहते हो, परसेंटेज बताना चाहते हो, फैक्ट्स एंड फिगर के अंदर आती है। और कंक्लूजन, भले आप मिडिल में ना बनाओ, बना रहे तो बहुत बेटर है, नहीं बना पा रहे तो ये दो चीज आपके अंदर जरूर होनी चाहिए। इंट्रोडक्शन नाम का वर्ड लिखना, इंट्रोडक्शन लिखने के बाद ऐसे इंट्रोडक्शन लिखो, कंक्लूजन लिखने के बाद ऐसे कंक्लूजन लिखो, सबसे बेस्ट तरीका है। शीट पे कहीं पे भी अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन मत लिखना, बार बार मैं एक बात को बोल रहा हूं, शीट पे अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन नहीं लिखना है, ना ही नरेशन लिखना है, ना ही इंट्रोडक्शन लिखना है, सिर्फ टॉपिक लिखना है। इंट्रोडक्शन, सेल्फ इंट्रोडक्शन और नरेशन आपको बोलना है, शीट पे कहीं भी नहीं लिखना है। ये काफी लोग, काफी बच्चे जो है ये गलती करते हैं, मैं तुम लोगों को इसलिए बता रहा हूं ताकि आप ये गलती ना करें, बेहतर तरीके से इस चीज को समझकर चल लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। यहां तक उम्मीद करता हूं आप लोगों को क्लियर होगी कि मिडिल पार्ट और जो है आपका इंट्रोडक्शन, ये सब चीजें आपको इस तरीके से ध्यान रखनी है, ठीक है। ये शीट का स्टैंडर्ड मैंने आपको बता दिया किस तरीके से देखने को मिलेगा। अच्छा भाई, अब आती है बात ये लिखने के बाद क्या, जैसे ही 10 मिनट आप लोगों की हो जाएगी तो आप लोगों से ये शीट ले ली जाएगी और जो ऑफिसर हैं वो कहीं ना कहीं चेक करेंगे। ध्यान रखना ऑफिसर बच्चे दो होते हैं, ठीक है ना, वो फीमेल भी हो सकती है, मेल भी हो सकते हैं, दोनों भी हो सकते हैं, वेरी करते हैं उस पर, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि सिर्फ मेल ही देखने को मिलेंगे, ठीक है बच्चे। ये भी चीज मैंने आपको बता दी। चलिए यहां पे अगर मैं बात करूं, दोनों शीट का स्टैंडर्ड बता दिया कैसे कैसे कित कितने मिनट्स मिलेंगे, ध्यान रखना 10 मिनट ही मिलेंगे, 10 मिनट से ज्यादा नहीं दिए जाते हैं। यहां पे ज्यादा हो सकते हैं, ऑफिसर स्लो फास्ट बोलते हैं, उसकी वजह से कहीं ना कहीं टॉपिक जो है कम ज्यादा हो जाता है, ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। और बच्चे यहाँ पे बताने की कोशिश करूं आप लोगों को, ये पूरा का पूरा स्टैंडर्ड मैंने बता दिया कैसे लिखना है। टॉपिक बच्चे कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से लिखना है। ये इंट्रोडक्शन आप कहीं ना कहीं कहां बोल सकते हो, इस इंट्रोडक्शन को उठाओ यहां से और नरेशन वाली लाइन में, या इंट्रोडक्शन को उठा नरेशन वाली लाइन में बोल दे। एक तो अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन खुद का परिचय होगा, और नरेशन का मतलब है टॉपिक का इंट्रोडक्शन, टॉपिक के बारे में आपको बताना होगा, ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। अब थोड़ा आगे चलते हैं कि आगे मैंने क्या ऐड कर रखा है। ये देखो बच्चे, ये हमारा है, at the end I wish to assure you that the CV is a deeply committed to combating corruption and in this fight we are continuously trying to hone our skills. बच्चों हॉर्न स्किल्स का मतलब होता है अपनी स्किल्स को निखारना, ठीक है ना। Build our capacity, find innovative solutions to prevent corruption, receptive to global best practices and integrated integrate the expectations of all the stakeholders, right? तो कहीं ना कहीं ये करप्शन वाला पॉइंट यहां पर मेंशन कर दिया। लिखना ऐसे मेरे प्यारे बच्चों, ये मान लो हमारा क्या हो गया, ये हमारा क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, कंक्लूजन हो गया। ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया भाई साहब कंक्लूजन। आपको ऐसे करके ये कंक्लूजन लिख देना है शीट पे, ठीक है। कंक्लूजन आपको ऐसे लिख देना, टॉपिक एंड हो जाएगा, ज्यादा बड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, ज्यादा वैसा लिखने की जरूरत नहीं है, ये चीज भी ध्यान रखनी है। दूसरे सवाल पे बात करते हैं कि सर जिनको इंग्लिश नहीं आता या जिनको इंग्लिश कमजोर है सर, वो उनके लिए कुछ है क्या आपके पास? बिल्कुल है मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल है, ध्यान से सुन लीजिएगा। अब क्या होगा ना, इंग्लिश ज्यादा स्ट्रांग होना जरूरी नहीं, इंग्लिश की आपको जरूरत पड़ेगी सिर्फ ग्रुप डिस्कशन के अंदर। लिखने में इतना ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, क्योंकि जो ऑफिसर बोल रहे होंगे लाइंस आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएंगे, उन लाइंस को आप अच्छे तरीके से लिख लो। जो बच्चे अच्छे होंगे उन लाइंस की मदद से खुद के सेंटेंस बना के यहाँ पे लिखेंगे और उनका उनका रिजल्ट भी, उनका जो है अगर वो लिख रहे हैं तो डेफिनेटली रिजल्ट भी देखने को मिलेगा, क्योंकि आपका टॉपिक इतना वैरी नहीं करता बच्चे। फिर मैं कह रहा हूं ये पूरा का पूरा पर्सनैलिटी टेस्ट है जिसके अंदर आपकी प्रेजेंटेशन को देखा जाएगा। इसको तो चेक भी नहीं करेंगे, ऐसे लेंगे ऐसे कर देंगे, चलो भाई ऐसा होगा, देख लेना आप लोग, ठीक है ना, समझ आ रहा है आप लोगों को। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो यही डिट्टो लाइंस भी आप इस पे शीट, शीट पे लिख सकते हो। ध्यान रखना इस पे कोई कटिंग ना करें, कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना करें। कुछ बच्चों की आदत है लिख के फिर काट दिया, फिर लिख के फिर काट दिया, ये बिल्कुल नहीं करना आप लोगों को, बिल्कुल साफ साफ आप लोगों को लिखना है, ठीक है। डिट्टो भी लिख सकते हैं। जो अच्छे बच्चे होंगे आपको सिर्फ दो वर्ड तो ऐड करने, इंट्रो और कंक्लूजन, ये चीज ऐड जरूर करनी है। इस पे तो आप वैसे लिख दोगे, इस पे इंट्रो और कंक्लूजन जरूर ऐड करना है, ठीक है। जो अच्छे बच्चे होंगे वो पॉइंट्स बना देंगे, पॉइंट्स बनाएंगे तो पॉइंट्स बनाना और भी अच्छा होता है बच्चे, उससे थोड़ी और चीजें क्लैरिटी देखने को मिलती है, ये चीज भी ध्यान रखना, ये भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है जी। यहां पे ये चीज हो गई। इन्हीं लाइंस को यूज कर सकते हैं यहीं पे जिनकी इंग्लिश वीक है, डिट्टो आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर मैं कह रहा हूं कि बच्चे यहां पे आपके टॉपिक को नहीं देखा जा रहा, आपकी प्रेजेंटेशन को ही देखा जाएगा ना, आपकी इंग्लिश देखा जाएगा कि आपने कितना अच्छा लिखा है, क्योंकि लाइंस तो वो खुद ही दे रहे हैं, आपको तो सिर्फ थोड़ा इधर उधर करके घुमा के लिखना है। ग्रुप डिस्कशन में जो टॉपिक बोला जाएगा, जो आप जो स्पीकर बोलेंगे, जो लिखा होगा उसी पर डिस्कशन होगा, ठीक है बच्चे, ये चीज हो जाएगी। उसके बाद बच्चे क्या है, ये दोनों शीट आप लोगों से ले ली जाएगी, ठीक है ना, दोनों शीट ले ली जाएगी। कहीं पे रफ शीट आपके पास रहती है, Fair Sheet तो ले ही ली जाती है, कहीं पे दोनों शीट ले ली जाती है। चलिए जी, दोनों चीजें मैंने आपको बताई। अब मूव करते हैं अगले स्लाइड पर। दो बातें आप लोगों को जो है ध्यान रखनी है बच्चे, ये होगी चीजें। इसके बाद आता है बच्चे, सबसे पहले बताना चाहूंगा, ठीक है ना, जो Air Force phase 2 की जो तैयारी कर रहे हैं वहां पे बच्चे जो है आपको बैच देखने को मिलेगा Live from Studio, ठीक है ना, जिसका प्राइस आपको देखने को मिल रहा है इतना है, क्योंकि ऑफर चल रहा है बच्चे। इस ऑफर में आप इस जो है नवरात्रि ऑफर जिसमें 20% का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। और ऑफर जो है बच्चे वो सिर्फ आज तक ही वैलिड है, आज रात 12 बजे तक आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी प्यारे स्टूडेंट्स हैं जो कहीं ना कहीं आ, आ, अपने वर्दी के सपने को पूरा करना चाहते हैं, तो बच्चे इन दोनों बैच से जुड़ सकते हैं। शौर्य एनडीए बैच, ठीक है ना, टारगेट बैच बच्चे रहने वाला है जिसका प्राइस वो है, और यहाँ पे ये है। अब काफी बच्चों को ये लगेगा कि बच्चे आ, की प्राइस ज्यादा है या फिर इस तरीके से, तो बच्चे ऐसा कुछ भी नहीं है। बच्चे जीडी भारी है, सब कुछ बता दूंगा, ये रोने वाली इमोजी मत भेजिएगा, ठीक है ना, सब कुछ टेंशन मत लो। अगर आप विश्वास किया तो अच्छे से विश्वास करना सीखो, या फिर करो ही मत, ठीक है। नहीं तो भाई साहब मैं तो आप लोगों से बोलूंगा कि फिर आपके पास, ठीक है ना, बहुत सारे लोग हैं पढ़ाने वाले भाई जो दावा करते हैं, तो आप उनके पास जाइए, ठीक है। हम तो बस सीधी सीधी सी बात करने जानते हैं और सीधी सीधी सी चीज़ें हमने आती है बच्चे, ज़्यादा बोलना हमें आता नहीं है, ठीक है ना, ना ही ज़्यादा हू हल्ला करना आता है, सीधी सीधी सी प्यारी सी बात करते हैं, सिलेक्शन करते हैं भाई, ना आपको अपनी शो ऑफ वाली कहानी है, सिलेक्शन दे सकते हैं, इतनी कैपेबिलिटी रखते हैं, ना ही शो ऑफ करेंगे, सीधे तरीके से बात करेंगे। और ये जब रिजल्ट आएगा तुम आप लोग खुद ले, खुद देख लेना, क्योंकि अप्रोच बहुत डिफरेंट रहने वाली, कंटेंट में भी पीछे नहीं रहने देंगे और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग में भी पीछे नहीं रहने पड़ेंगे देंगे। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो आज रात बारह बजे तक बच्चे ऑफर वैलिड है, जाके सभी बच्चे जो है उत्कर्ष की जो एप्लीकेशन है बच्चे वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उत्कर्ष ऐप पे आपको दोनों कोर्स जो है देखने को मिल जाएंगे। Important topics for air force phase 2, सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि सर टॉपिक्स बता दो, टॉपिक्स बता दो, टॉपिक बता दो। तो बच्चे ये रहे टॉपिक्स, जिन बच्चों को टॉपिक्स का बड़ा वो था, हालांकि और करंट टॉपिक्स को भी मैं ऐड कर दूंगा और इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे हम टॉपिक्स की, कैसे लिखना भी, तो सिर्फ मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया टॉपिक का। न्यूक्लियर फैमिली पहला टॉपिक का नाम बच्चे यहां पे है। States, states in India, social networking sites, online education, digital economy, electric cars, legal, यहां पे प्रोसीजर जो है बच्चे, प्रोसीड्यूर जो किया जाता है, प्रोसीजर किया जाता है sorry in India, Kashmir problem, smartphones, online shopping, ठीक है, ये कहीं ना कहीं बच्चे आपको जो है देखने को मिलेंगे। दूसरी चीज बच्चे यहां पे बोलूं, अब ये और टॉपिक हमारे major cause of unemployment India, role of education in rural India, reason behind deterioration, deterioration of health in India, corruption in India, article 370 issues over it, ये भी कहीं ना कहीं demonetisation in India, girls education, make in India, advantage of internet, ये सारे के सारे टॉपिक बच्चे आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो बच्चे इनमें कुछ इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि reason behind deterioration of health in India, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। हालांकि एक सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम कहीं ना कहीं क्लास लेकर आऊंगा जहां पर आपको देखने को मिलेंगी चीजें। और टॉपिक देखो बच्चे यहाँ पे, ये सारे के सारे टॉपिक आप लोगों को जो देखने को मिल रहे हैं, ये टॉपिक आपको जो है बच्चे यहाँ पे मॉब लॉन्चिंग इन इंडिया, ठीक है ना, impact of falling value of rupees on India economy, impact of social media on our human behaviour and society, NEP and present education system in India, merger of PSU banks, ठीक है ना, जो मर्जर हो रहे हैं बच्चे बैंक्स देखे होंगे, ठीक है ना, merger of PSU banks, startup India, stand up India, India China relation post Doklam, ठीक है ना, ये कहीं ना कहीं हमारी चीजें देखने को मिलेंगी इसके अंदर। और अगर मैं <coughs> बात करूं, सॉरी माफी चाहूंगा, fake news, India USA relations, Cambridge Analytica data scandal, high fuel prices in India, US China trade war, AI pros and cons, crimes against women, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे ये भी, unique identification number for every Indian, right, आप लोगों ने देखा आधार को बोलते कहीं ना यूआईडी करके इस तरीके से। Should Chinese product be ban in India, digital India programme, GST and its advantages, women empowerment, youth in politics, make in India, crypto currency reliable और नॉट, राइट। ये कहीं ना कहीं बच्चे यहाँ पे लिखा गया है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो ये कुछ पॉइंट्स है मेरे दोस्त जो हम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं दो तीन चीजें आप लोगों के बताना चाहूंगा बच्चे। ये सारे के सारे टॉपिक मेरे हिसाब से 41 बनते होंगे, ठीक है ना। 41 टॉपिक्स हैं सिर्फ ये, ठीक है ना। 41 टॉपिक्स हैं जो कि आपके कहीं ना कहीं हाईलाइटेड टॉपिक्स। अभी दो चीजें बताना चाहूंगा। <clears throat> कोई भी टीचर ये दावा नहीं कर सकता कि भाई मैं ये टॉपिक बता रहा हूं और इन्हीं में से टॉपिक आएंगे। अगर बच्चे दावा किया जा रहा है तो सच मत मानना, तुक्के की बात होती है कि जो हमने टॉपिक दिए उसमें टॉपिक आ जाए, क्योंकि ये कोई फिक्स नहीं है। मेरी बात ध्यान से सुनना, कोई फिक्स नहीं है, ये कोई फिक्स नहीं मेरे दोस्त, इस बात को अच्छे से समझ लीजिए, ये कोई फिक्स नहीं है। मैं बार बार आपको ये बात बोल रहा हूं। बट हमें करना क्या है, हमें तैयारी इसके लिए, मैंने आप लोगों को क्या बोला था, जो दुनिया पढ़ा रही है वो नहीं पढ़ाएंगे हम, जो वो नहीं पढ़ा रहे हैं, जो नहीं पढ़ा पा रहे हैं वो हम पढ़ाएंगे। और वो क्या है बच्चे, बहुत सिंपल सी बात है। एक आपका कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, ठीक है ना। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग पढ़ाने से नहीं आता बच्चे, उसके लिए आपको एक्सपर्ट, एक्सपर्टीज होना चाहिए आपके पास वो, ठीक है ना। आप लोगों ने काम किया हो, सिर्फ ये कहने से कॉन्फिडेंस नहीं होता कि कॉन्फिडेंस से बोलो, कॉन्फिडेंस से बोलो, कॉन्फिडेंस से बोलो, नहीं। बहुत सारी टेक्निक्स रिसर्च करना पड़ता है, पर्सनैलिटी को रीड करना पड़ता है, तो सालों खपानी पड़ती हैं एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग अप्रोच डिजाइन करने में, ठीक है ना। और भाई सालों से इस चीज पे काम कर रहा हूं और डेफिनेटली इसका रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। दूसरी चीज, बहुत बढ़िया बच्चे बोले इतने टॉपिक याद हो जाएंगे क्या? याद करना ही नहीं है, यही तो कहानी है ना, याद करना ही नहीं है भाई। आपको टॉपिक सिर्फ पढ़ने हैं, याद नहीं करने हैं। अब ये रट्टा वाली सिचुएशन आप लोग अगर लेके बैठे हैं तो भाई कभी कुछ नहीं होगा, ध्यान रखना, आपको खुद से बनाना आना चाहिए। अब ये चीज कब हमारी दिक्कत क्यों है हमारे अंदर, क्योंकि हमारे अंदर लैंग्वेज स्किल्स नहीं है। लैंग्वेज स्किल्स का मतलब होता है हमारे अंदर लिखने की कैपेबिलिटी नहीं इंग्लिश में, और वही चीज हमें दुख देती है, वही चीज हमारे सामने कहीं ना कहीं हमें प्रॉब्लमेटिक बनाती है। तो बस मैं आपको इतना कहना चाहूंगा कि आप सही तरीके से अगर चीजों को लेकर चल रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम आएगी नहीं, आप बेहतर तरीके से उस चीज को प्रेजेंट कर लोगे, लाइफ में सब चीजें जो आपके साथ धीरे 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 ग्रेजुअली आप अच्छा कर पाएंगे। बच्चे क्या करना है, अब एग्जाम्पल के लिए आप लोगों ने 41 टॉपिक्स, एग्जाम्पल के लिए आपने 50 टॉपिक्स को तैयार किया, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, 50 टॉपिक्स को आपने तैयार किया और 50 टॉपिक्स में से एक भी टॉपिक नहीं आया, मान लीजिए एक भी टॉपिक नहीं आया, तो आप क्या करें? सवाल वही, अगर आप लोगों को यह पता है, क्योंकि इसमें आने और ना आने का कोई मतलब ही नहीं है, टॉपिक याद करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि टॉपिक तो याद तब करोगे ना जब आपको वहां पे सिर्फ टॉपिक बोल देकर बोलना होगा। जैसे कि मैं एनडी की बात करूं, ग्रुप डिस्कशन होता है, सिर्फ आपको टॉपिक दिए जाते हैं। आपने देखा हो बच्चे कहीं ना कहीं लेक्चरेट की मैं बात करूं तो आपकी शीट होती है, उस पर चार टॉपिक होते हैं, उनमें से आपको सेलेक्ट करके आपको बोलना, तो क्योंकि वहां पे लाइंस होती ही नहीं है, सिर्फ टॉपिक का नाम होता है।
अब वो तो नहीं है ना आप लोगों के पास। कायदे से अगर मैं बात करूं, जिस स्टूडेंट्स के अंदर कॉन्फिडेंस है, जिस स्टूडेंट्स को पता है कि भाई क्या किस तरीके से लिखना है, किस तरीके से नहीं लिखना है, ये चीजें भी करके जाओगे, एक भी टॉपिक नहीं पढ़ के जाओगे ना दोस्त, ध्यान से सुन लीजिएगा, एक भी टॉपिक नहीं पढ़ के जाओगे, ठीक है। मैक्सिमम केसेस में बता रहा हूं, क्योंकि लाइंस तो आपको खुद ऐसे सर बता रहे हैं ना, टॉपिक तो पूरा लिख के बता रहे हैं वो। आपको करना क्या, आपको किन चीजों पे काम करना है, आपको मेरे बच्चे काम करना है कि मुझे लिखना कैसे है, कौन लिखने की जो, जो स्किल है वो कैसे होगी, बोलना कैसे है, डिफरेंट कैसे बनना है, कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड करना है, कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे एग्री करना है, कैसे डिसएग्री करना है, ग्रुप डिस्कशन को स्टार्ट कैसे करना है, अपने पॉइंट्स कैसे रखने हैं, किसी को बच्चे अगर आपको डिसएग्री करना उससे तो क्या, कौन सी लाइंस बोलनी है, इन बातों का ध्यान रखना है। टॉपिक तो आपको सब कुछ दे रहे हैं, बट फिर भी मैं कह रहा हूं ये 40 टॉपिक्स आपको पढ़ के जाने, आपको ये आइडिया हो जाएगा कि अच्छी अच्छी लाइंस क्यों, अगर आप पढ़ के जाओगे तो Fair Sheet पे आप अच्छा लिख पाओगे, Fair Sheet पे आप अच्छा लिख पाओगे, अपने लाइंस भी ऐड कर पाओगे इस टॉपिक में जो आपने पढ़ा होगा। कोई जरूरी नहीं कि एसएसआर जो बोल रहे हैं जो आप पढ़ के गए वो लाइन सेम होंगी, नहीं, डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं, राइट। तो इन बातों का अगर आप ध्यान रख रहे हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। And this is my guarantee everyone, ये आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। इन सभी बातों को अगर आप ध्यान रखेंगे आपकी स्किल्स थोड़ी सी बेहतर हो पाएगी, आप बेहतर लेवल पे अपनी बा-, जो है चीजों को लेकर जा पाएंगे। ठीक है बच्चे, ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। 50 टॉपिक्स प्रैक्टिस करने का रीजन मैंने आपको बता दिया। Fair Sheet लिखने के बाद आपको कहीं ना कहीं बच्चे, कई बार ऐसा होता है 10-10 का ग्रुप बना दिया जाता है बच्चे, कई बार ऐसा होता है कि 15 से 20 बच्चों का जो है ग्रुप बना दिया जाता है, ये भी चीजें देखने को मिलती हैं। गर्ल्स के साथ बच्चे मैं आपको बताना चाहूंगा, अब की बार क्या हुआ कि ऐसा सर ऐसा भी कर रहे थे, वो चाह रहे थे कि आप लोगों का सिलेक्शन हो। मैं गर्ल अभी बताता हूं लास्ट ईयर क्या हुआ। तो जो गर्ल्स अभी सेलेक्ट हुई हैं, मतलब अभी ज्वाइनिंग नहीं हुआ, बच्चे अभी मैरिट वगैरह रहती है उनकी, तो आप देखने की कोशिश करना क्या हुआ कि कुछ लड़कियां बोल नहीं रही थी ग्रुप में, तो वहां पे ऑफिसर ने पता है क्या किया, जो कम बोल रहे थे उनको अलग से ग्रुप बना दिया कि भाई इनका डिस्कशन अलग से कराते, तीन-तीन मिनट दे दिया उनको। आप लोग ध्यान रखना, डिस्कशन का टाइम जो है वो 5 से 10 मिनट होता है मैक्स टू मैक्स, 5 से 10 मिनट का टाइम होगा आपका डिस्कशन का। मतलब अगर ओवरऑल बात करूं, आपका पूरा एक ग्रुप जो बनेगा, ठीक है ना, एक अंदर जो ग्रुप जाएगा उसको 20 से 25 मिनट मिलती हैं। क्या बोला मैंने यहाँ पे, 20 से 25 मिनट मिलती हैं। 5 मिनट लिखने के लिए, 10 मिनट जो है Fair Sheet पे लिखने के लिए, ठीक है, 15 मिनट, 5 से 10 मिनट आपको जो है ग्रुप डिस्कशन मिलेगी। तो 20 से 25 मिनट का टाइम होता है, बाकी आप ध्यान रखना, ठीक है ना, बाकी आप ध्यान रखना। डिस्कशन जो है बच्चे ध्यान रखना वो सिर्फ इंग्लिश में ही होगा, आपको डिस्कशन इंग्लिश में ही करना है।
ठीक है, आप हिंदी में नहीं कर सकते, इस बात को अच्छे तरीके से ध्यान रखना। एक गलती मत करना, ऑफिसर के सामने बिल्कुल नहीं देखना। जब आपका डिस्कशन स्टार्ट हो जाए, जब तक आपका डिस्कशन एंड ना हो तब तक ये मान लेना कि ऑफिसर है ही नहीं आपके रूम में। अगर आप देख रहे हो तो डेफिनेटली आप बाहर हो जाओगे, इस बात को ध्यान रखना। इस बात को बार बार मैं एम्फेसाइज कर रहा हूं, ऑफिसर को बिल्कुल नहीं देखना है, ऑफिसर को बिल्कुल नहीं देखना है, बिल्कुल नहीं देखना है, बिल्कुल नहीं देखना है। रिमेंबर दिस, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। यहां तक उम्मीद करता हूं आप लोगों को सही तरीके से समझ में आ गया होगा टॉपिक कैसे लिखना है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कटिंग नहीं करनी है, साफ-साफ लिखना है, ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है, नरेशन में क्या बोलना है वो मैंने बता दिया, इंट्रोडक्शन मैंने पहले याद करा दिया था दोस्त, इंट्रोडक्शन मैंने आपको पहले याद करा दिया था, इंट्रोडक्शन मैंने आपको पहले याद कराया था कि इंट्रोडक्शन कैसे बोलना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन की लाइन मैंने आपको पहले दे दी थी बच्चे कि इंट्रोडक्शन के अंदर किस तरीके से बोलना है, ठीक है, इंट्रोडक्शन कैसे बोलना है। और ध्यान रखना ये इंट्रो यहाँ पे अपने इंट्रोडक्शन मत लिख देना शीट पे, ये बहुत कुछ लोग बच्चे गलती कर देंगे, यहाँ पे अपना इंट्रोडक्शन लिख देंगे, नहीं, यहाँ पे टॉपिक का इंट्रोडक्शन आएगा। मैं बार बार इसी बात को तीन चार बार रिपीट कर चुका हूं ताकि आप गलती ना करें, ठीक है, आप गलती ना करें, इस चीज को ध्यान रखना। क्यों नहीं देखना, अंकिता पूछ रही है बच्चे क्यों नहीं देखना है बच्चे। देखिए क्या होता है ना, देखने को मना क्यों किया गया उसके बारे में मैं तो आप लोगों को बताना चाहूंगा। ये इसलिए बोला जाता है बच्चे क्योंकि जब आप एसएसएस के सामने देखते हैं ना, ऑफिसर के को देखते हैं, तो आप उनका कुछ बच्चों के अंदर है ना पता क्या होता है कि रिएक्शन देखते हैं कि देख लूं मेरे को वो किस तरीके से देख रहे हैं, मैं सही तो परफॉर्म करूं, उनका रिएक्शन चेक करने के लिए, और उस रिएक्शन के चक्कर में उनको हो जाती है हेजिटेशन। तो इसलिए बच्चे अवॉइड किया जाता है। और आप अपने टॉपिक पे भी फोकस नहीं कर पाओगे क्योंकि वो सीनियर बैठे हैं वहां पे, एक अलग से फोबिया होता है हमारे माइंड में कि मैं गलत ना बोल दूं, ये ना कर दूं, वो ना कर दूं। और भाई मैं कह सकता हूं दिल खोल के गलत बोलो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रेजेंट करने में गलती मत करना, बस आपकी जो नॉन वर्बल स्किल्स है ना उसमें गलती मत करना। कॉन्फिडेंस से बैठना, गलत भी बोले कोई दिक्कत नहीं, कॉन्फिडेंस से अपनी बात रखो, क्योंकि लैंग्वेज एक्सप्रेस करने में गलती हो सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बच्चे। वहां पे कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक या फिर कोई ऐसी चीज चेक नहीं होती आप लोगों की, सिर्फ आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स को देखा जाता है, वही आपकी कहीं ना कहीं वहां पे देखी जाएंगी और उसी के अकॉर्डिंग बच्चे आपको कहीं ना कहीं सेलेक्ट किया जाएगा। सिर्फ उन बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता है जो बिल्कुल नहीं बोलते, नहीं तो एवरेज वालों का भी होता है और जो अच्छा बोलते हैं उनका तो होता ही होता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। बात समझ आ रही है? अच्छे तरीके से फोकस कीजिए ताकि आपको नहीं बच्चे Fair Sheet आपके पास रहेगी नहीं, आप कैसे बोल देखकर बोल दोगे, Fair Sheet आपके पास नहीं रहेगी, Fair Sheet आप लोगों से ले ली जाएगी, दोनों शीट आप ले, ले आ, आप लोगों से ले ली जाएगी। तो इससे पहले अपने माइंड में कंटेंट लिख लेना। और यार जब आप करो ना आठ मिनट में लिख दो, दो मिनट रीडिंग में कर लो कि मुझे ये बोलना है, और आपको नरेशन में क्या बोलना है वो मैंने आप लोगों को बता दी कि नरेशन में क्या बोलना है। भाई अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि नरेशन में क्या बोलना है, तो आपको जो टॉपिक का इंट्रोडक्शन लिखा है वो आपको नरेशन में बोलना है। टॉपिक का इंट्रोडक्शन जो लिखा है या टॉपिक और कंक्लूजन दोनों को मिला के नरेशन में बोल दो, अलग अलग से नरेशन याद करने की भी जरूरत नहीं है। सब चीजें मैं बता रहा हूं कि आपको किस तरीके से लेना है।
और इंट्रोडक्शन अगर आप लोगों ने अच्छा दे दिया, अगर आप लोगों ने अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन ध्यान से सुन लो, अगर आप लोगों ने सेल्फ इंट्रो अच्छा दे दिया थर्टी सेकेंड का, तो भाई सब सबसे ज्यादा जो है डर यही होता है थर्टी सेकेंड का। ये हो जाए तो तिरानवे परसेंट लोगों को आप वैसे ही बीट कर दोगे। अगर ग्रुप में हंड्रेड स्टूडेंट बैठे हैं तो तिरानवे परसेंट बच्चों को आपने बीट कर दिया है, और सात परसेंट की कैटेगरी में होगा, सात परसेंट का सिलेक्शन होगा ही होगा। तो अपने इंट्रोडक्शन को अच्छे तरीके से, कल भी मैंने एक बात बोली थी, अपनी वीडियो बनाओ थर्टी सेकंड की, अपनी सेल्फ इंट्रोडक्शन जो मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग तैयार करो, thirty, twenty five to thirty second में कंप्लीट करो अपने इंट्रोडक्शन को। बीस सेकंड से पंद्रह सेकंड में भी ख-, मत खत्म कर देना, पच्चीस से तीस के मतलब बीस से अपर होना चाहिए टाइम, इतना करो। इंग्लिश में लिखने का डर लग रहा है बच्चे, वो तो लिखा जाएगा ना, बोलेंगे तो वही लिखना है आपको, अपने पास से थोड़ा ना लिखना है। अपने पास से लिखना था तो आपको सोचना था ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी, वो सारी जो है ऑफिसर है जो बोल रहे वही लिखना है आप लोगों को। हाँ, अपनी स्पीड को मेंटेन रखना, कई बार वो फास्ट भी बोल देते, कई बार वो स्लो भी बोल देते, वेरी करता था जगह पे। मैंने अंदर की सारी बातें आप लोगों को बता दी जो आपके साथ हो सकती हैं, इससे हटकर एक भी चीज नहीं होगी, मैं गारंटी कह रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। और भाई वीडियो भी यहीं पे अगर कुछ अलग हो जाए तो कमेंट करके बता देना, ठीक है। यही चीजें देखने को मिलेंगी, वो बातें बताइए जो आप शायद आप लोगों को दूसरी वीडियोस में ना देखने को मिले। बस इतना ही बोलूंगा, अच्छे तरीके से जो बच्चे मेहनत करते रहिए, बेहतर तरीके से तैयारी करते रहिए, इस तैयारी को इसी तरीके से जारी रखेंगे। फिर मिलेंगे एक और इंपॉर्टेंट सेशन के साथ, तब तक के लिए बच्चे ख्याल रखिएगा, इन टॉपिक्स को तैयार कर लीजिएगा। मैं फिर कह रहा हूं कि आ, जो अदर स्किल है उस पर काम करने की कोशिश कीजिए, टॉपिक हो जाएंगे, टॉपिक कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि वो लाइन्स खुद दे रहे हैं, आपको प्रेजेंट करना आना चाहिए। So thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन में, तब तक आप सभी जो है अच्छे तरीके से बच्चे जो है ख्याल रखिएगा। और एक और चीज बच्चे यहाँ पे बोलना चाहूंगा, जो भी स्टूडेंट्स मेरे सामने यहाँ पे अवेलेबल हैं, अच्छे तरीके से ध्यान से सुन लीजिएगा। लास्ट बच्चे मैंने यहाँ पे कुछ ये टॉपिक्स बताए थे, इन टॉपिक्स को प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बैक करके आप देख लीजिएगा जो टॉपिक्स आप लोगों के सामने हैं, ठीक है। एयरफोर्स के लिए बच्चे फिर मैं बताना चाहूंगा, नवरात्रि ऑफर आज लास्ट है मेरे बच्चे, ठीक है ना। तो फिफ्टी, अ, अ, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ आपको जो है बच्चे देखने को मिल रहा है, जिसमें सूर्य एनडीए टारगेट बैच देखने को मिला और एयरफोर्स का जो बैच है बच्चे वो देखने को मिल रहा है। तो सभी बच्चे अगर आप एक्स ग्रुप का है तो बच्चे प्राइस वो रहने वाला है, अगर आप वाई ग्रुप के स्टूडेंट है तो प्राइस ये रहने वाला है, अगर आप कॉम्बो ले रहे हो तो दो हज़ार रुपये में दोनों कॉम्बो देखने को मिल जाएंगे। एनडीए के लिए बच्चे प्राइस ये रहने वाला है, आज लास्ट डेट है, सभी बच्चे जाके इस ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ अपना कोर्स आप ले लीजिए। तो आज के लिए इतना ही। सेशन कैसा लगा कमेंट करना मत भूलना बच्चे, कमेंट आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। अपने प्यारे प्यारे से कमेंट आपके कमेंट सेक्शन में जरूर ड्रॉप कीजिएगा। Thank you so much and बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन में एक और बेहतरीन सेक्शन में। कल एक और सेशन लेकर आ रहा हूं। और एक और चीज आप लोगों को बताना चाहूंगा, आप लोगों को सिलेक्टेड स्टूडेंट्स का इंटरव्यू करवाऊंगा, जहां पर आप लोगों को देखना कि किस तरीके से होता है, पूरी कहानी बताएगा वो, पूरी कहानी आपके साथ। तो उसमें जरूर जुड़ना। हम इसी वीक में वो सेशन लेकर आएंगे, इसी वीक के अंदर। तो सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से जो है तैयारी करके उस सेशन के लिए भी इंतजार कीजिए। कल हम देखेंगे कौन सी मिस्टेक ग्रुप डिस्कशन में करनी नहीं होती है, क्या करना होता है क्या नहीं करना होता, इस पे हम बात करेंगे पूरी तरीके से। तो कल ग्यारह बजे फिर जुड़ जाइएगा एक और इंपॉर्टेंट सेशन है। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ऐसे खुशी हमारी। बाबा take care, thank you so much, love you.